हारकर जीतने वाले को बाजीगर कहते हैं। बाजीगर को अपने समय की सुपरहिट जोड़ी अब्बास मस्तान ने बनाया था। ये फिल्म उन्नीस सौ तिरानवे की सुपरहिट फिल्मों में से एक थी। हालांकि इसके बनने के पीछे की कहानी भी बड़ी दिलचस्प है। ये फिल्म नब्बे के दशक की ब्लॉकबस्टर फिल्म थी जिसने न सिर्फ सफलता के नए कीर्तिमान रचे थे बल्कि शाहरुख खान की किस्मत भी पलट कर रख दी थी। ये फिल्म रिलीज होने से पहले जहां शाहरुख की गिनती बॉलीवुड के छोटे स्टॉर्स में होती थी, वहीं इस फिल्म के रिलीज होते ही शाहरुख की गिनती बॉलीवुड के टॉप कलाकारों में होने लगी थी। आज हम आपको इस फिल्म की मेकिंग से जुड़ी एक इंटरेस्टिंग कहानी सुनाने वाले हैं, तो आइए शुरू करते हैं। मीडिया रिपोर्ट्स में बताया जाता है कि इस फिल्म की कहानी सुनकर सलमान खान, अक्षय कुमार और अजय देवगन ने ना कह दिया था। वजह थी नेगेटिव किरदार। उस समय ये तीनों ही बड़े कलाकार अपनी इमेज को लेकर बहुत ज़्यादा गंभीर थे और नहीं चाहते थे कि बड़े पर्दे पर खलनायक का रोल निभाने के चक्कर में उनकी इमेज पर बट्टा लगे। ऐसे में फिल्म के किरदार विक्की मल्होत्रा, जो कि दिल्ली का ही लड़का है, उसके लिए किंग खान एकदम फिट बैठे। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार नेगेटिव रोल होने के बावजूद शाहरुख ने इस रोल के लिए झट से हाँ कर दी थी। फिल्म रिलीज हुई और इसने दर्शकों पर जादू कर दिया। शाहरुख खान को इस फिल्म के लिए सर्वश्रेष्ठ एक्टर का फिल्मफेयर अवार्ड भी मिला था। बताया जाता है कि यह अवार्ड लेकर शाहरुख सबसे पहले मुंबई के भिंडी बाजार स्थित अब्बास मस्तान के घर पहुंचे और उनके पैर छुए, साथ ही इस अवार्ड के लिए धन्यवाद भी कहा।